आज हम करने जा रहे हैं आपकी वोक्षीट नंबर 5 सब्जेक्ट मैच्स क्लास 6 हमारी देट 19 जुलाइ के लिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वोक्षीट में हम नंबर्स के बारे में ही जानेंगे कुछ चीजे रिवाइस कर लेते हैं रिकॉल कर लेते हैं ठीक है यहां आएक एक हैक एक है और टीन बनाना और 4 लीची जैव और 77 मिलाकर कितने होगे शुरूंत यहां है विफ्तीन फ्रूट स्वुट छिक है एंड कर सकते हैं 2 एक हैड कर सक्टों सिंपल fert यामेंए 8 plus 7 15 fruits total होगे all together ठीक है तो जब भी आपको all together word देखे तो आपको क्या करना है plus करना है ठीक है चलिए आगे देखे what is addition addition क्या है putting together एक साथ चीजों को रखना all together how many in all ठीक है total sum counting ahead यह सारी words आपको जब भी देखे तो आपको क्या करना है add करना putting together मतलब एक साथ रखना मतलब add कर दो all together का भी वही meaning हो गया how many in all sub में कितने हो गई मतलब सारे मिलाकर total अगर आपसे पूछा जाए या फिर sum sum मतलब plus करना counting ahead यह जब भी words आपको दिखे statement sum में तो add करोगे steps क्या होंगे solving problem में तो देखो identifying the problem पहले problem को आपको पढ़ना है identify करना है यह समझो कि पूछा के गया understand what is asked ठीक है encircle important numbers जो important numbers है उनको circle करो underline the keywords और उनकी keywords को underline करो उसको sum job problem को solve करो और answer निकालो कैसे करेंगे चली question से कर लेते हैं सबसे पहले simple add करना देखते हैं write in columns and add आपको क्या करना है columns में लिखना है और add करना है ठीक है 3 2 4 6 और 1 5 2 0 को add करना है तो उपर लिखा मैंने 3 2 4 6 नीचे लिखा 1 5 2 0 तो यहां से add करेंगे हम simply तो क्या होगा 6 plus 0 6 4 plus 2 6 2 plus 5 7 3 plus 1 4 4 7 6 आपका answer हो क्या अब statement से हम कैसे करने हैं यहां पर क्या है there are 3 5 6 2 men इतने men है और इतनी women है ठीक है और इतने children है एक village में तो आपको total population निकालने है village की कैसे निकालोगे total number of men कितने है men तो इतने है women कितनी है women इतनी है ठीक है और children कितने है children इतने है तो तीनों मैंने लिख दिए man woman और children लिख अब क्या करना है find the total population total निकालना है तो क्या करोगे add करोगे तो इन तीनों को add कर दो 2 plus 0 plus 0 2 होता है 6 plus 2 8 8 plus 3 11 तो यहां पर आ गया 1 उपर गया carry 1 plus 5 6 6 plus 4 10 10 plus 4 14 तो 4 यहां लिखा 1 carry गया 14 का फिर यहां पर 3 plus 1 4 4 plus 3 7 7 plus 1 8 आ गया तो total population कितनी होगी 8 4 1 to 8 412 इस तरीके से आपको questions करने आगया समझ चलिए अब चलते हमारे questions black stripe first आपका question है arrange in columns and add आपको इनको columns में रखना है और add करना है तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं first question first answer यहीं पर लिख दू मैं first का आप लिखोगे 5 4 1 and 6 5 4 ठीक है add करो चलिए 5 प्लस 4 और 4 प्लस 1 5 5 प्लस 4 9 6 प्लस 5 11 तो 1 1 9 5 हो जाएगा first का answer ठीक है हो गया first आगे चलू मैं second पर second देख लीजिए second है यहां पर ठीक है second यहां लिख देती हूँ 8 5 4 1 5 4 8 7 ठीक है add करो इसको 7 प्लस 1 8 होता है ठीक है 4 प्लस 8 12 होता है तो 2 यहां पर 1 carry 5 प्लस 5 हो गया न क्योंकि 1 carry भी है 10 हो गया 0 यहां पर और 1 carry 8 प्लस 1 9 9 प्लस 5 14 हो गया ठीक है यह आपका answer हो गया clear यहां से नहीं समझ में आए तो यहां पर आपके दोनों answer सही रहें ठीक है 1 1 9 5 है second answer आप यह है 7 प्लस 1 8 4 प्लस 8 12 carry 1 5 प्लस 4 9 प्लस 10 0 हो गया 1 carry 8 प्लस 1 9 9 प्लस 5 14 तो यह हो गया आपका first part यह हो गया second part अब आगे चलें चलिए next is question number 2 यहां पर देखे question number 2 में आपको यह कह रहा है कि a man plugged 435 mangoes from one tree एक है आदमी ने 435 mangoes एक ट्री पे से लिए 450 mangoes secondary पे से लिए और 295 mangoes third tree पे से लिए तो आपको total number of mangoes निकाले तो total number of mangoes मतलब प्लस करना तो आप कैसे लिखोगे mangoes from first tree ठीक है mangoes from first tree कितने होगे 435 435 लिखोगे mangoes from second second tree कितने होगे 450 given question में है ना और third है आपका mangoes from third tree third tree कितने होगे 295 add कर दो simply इनको add करें कि क्यों total पूछा है तो यहां से क्या जाएगा 0 5 plus 5 0 हो जाएगा 1 यहां पे carry चला जाएगा ठीक है फिर यहां पे 3 plus 1 4 हो गया 4 plus 5 9 9 plus 9 18 तो यहां पे मैंने 8 लिखा और 1 फिर से carry चला जाएगा फिर 4 plus 1 5 5 plus 4 9 9 plus 2 11 तो 1 1 8 0 तो यहां पे लिखो total mangoes total mangoes ठीक है लिख सकते हो यह तो यह हो गया आपका answer 2 ठीक है यह हो गया आपका answer 2 clear तो दोनों के मैंने आपको first part भी करके दिखा दी है ठीक है यह आप लिखना है आपको mangoes from first tree mangoes from second tree ऐसे आपको लिखना है ठीक है तो यह हो जाएगा आपका answer number 2 तो यहां पे मारी जो worksheet हो complete होती है यह आपको कुछी से समझ में आ गई है और अगर आपको plus वाला नहीं समझ में आपको तो मैंने इसके प्लस यहां पे करके दिखाया होई आपको लेकिन इसके आगे जो मैंने अब नहीं लिखा था वह आपको लिखना है ठीक है ईसके अप लिखोगे mangoes from second tree इसके आगे लिखोगे mangoes from third tree और यहां पे लिखोगे टोटल trees ठेक है अगर यहां से आप back करो वीडियो को back करके जो मैंने अभी उपर लिखा था वो लिखो यह सिर्फ मैने ऐसे एडीशिन करके दिखाया हो जो और अगर आपको ना शो हो रहूँ otherwise यहाँ पर आपको शो किया था आपको वही करना है ठीक है यहाँ पर इकता मीन मैंने आंसर सेकिंद का वöhी आंसर आपको लिखना है ठीक है सेमें allez मतलब इसमें स्टेटमेंट लिखी हुी है मैंने Prof. तो कुई भी डाउट है किसी भी को शिंच में तो comment section में मुझसे पूछ सकते हैं और अगर आपको लेक्चिर अच्छा लगी तो चैनल को सुब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो को लाइक कर सकते हैं आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन टेक कियर बावाई